नमस्कार दोस्तों दोस्तों मेरे पास मैं काफी TIME से में कुमेंट से पूस्ट जा रहा है कि हमारी बाई का इंजन जो है वह गर्म रहे है इसी चीजर को लेकर मैंने Friends… आपको यलिए व्यूडियो बना रहा हूँ कि आपका बाई का इंजन है वह क्यों होता है Friends अधिरी में पूर्स स्पोर्स्ट्रोक वाइक जो होती है सप्लेंडर हो या दिलेक्स हो पल्टीना शिटीस हो कोई भी आप अधार को चौन होता है यह प्रेंडर अधर अधर के दोड़ा ही वह थंदा होता है आप देखे आपको एंजन में ये शेप दिक्री होगी, ये शेप लगी हुई है ये शेप जो है एर कुलिंग सिस्टम है पर इस इंजन लेए फिर इतना ही ये अचाओन ज हए प्लक के आशिगे हो दाने मुट्व Allen करेदे दोगा गारी फिर evident हैं इस जगहuju फ्रेंट से पिलास्ट होता है आग का जिस को पेло इसलिए बारवी इस जगह लितन होता है तो फ्रेंट मैं आपको बता रहा हूं अगर आपकी गाड़ी जो रख्लार हो रही है अगर आप किसे चाहते हैं कि यह गड़ी जो है कंट्रोल में आ जए यदा हीट ना हो तो friends इसके लिए जो इंजिन की पति है यह जो इंजिन की पत्ती होती है कचरा हो गएरा गंदगी रोने के लिए friends इसको रिमूव कर दो friends क्योंकि friends इसके लगाने से करीबर 80% तक हवा जो इस करण से आपकी बाइक जो है वह हीविट की प्रोडम दिखानी सुरू करती है तो फ्रेंड्स पती ना लगो किसी तरह की क्योंकि पती लगाने से आपकी एंजन की शेफ है जो शेफ है कूलिंग सिस्टम की उसके साम रुकावट आती है और दूसरा फ्रेंड्स इंजन जो ह में खांचे दिख रहे हैं आपको फ्रेंड्स ये खांचे हैं ये खांचे बिल्कुल साफ आकि उने चीए ताकि इन में पूरी हवा लगे और आपका एंजन जल्दी गरम ना हो और फ्रेंड्स इसके अलावा एक खास जो इंपोर्टन बात है फ्रेंड्स वह ये आपकी जो है ये फ्रेंड्स और इसके अलावा मॉबिल एकारण उस पे जो मीटी डश्ट होती है चिपकती है तो फ्रेंड्स कुल मिला के आपको कहने का मक्सद मेरा ये है कि आप जितना भी हो सके फ्रेंड्स इस तरह का जो ये शेव इंजन के पत्ति को लगाते है या रबड या जो रबड होता है वो लगाते हैं कोई इस तरह से आप कोई फिस्टम अगर रोकते हैं ताकि मिटी नहीं तो यह है बहुत जगलता है और इसे जो बाइक है वह आपकी हीट में यदा आती है और फ्रेंड्स बाइक हीट में आने कारंग फ्रेंड्स क्या होता है आपकी जो बाइ जब कोई भी बाइड चलती है वो भी हमारी से गाड़ी कोँ आणि सीन सावघका हुआ है तो गॐड़न करती है कि अ गरवी डिकत नहीं चुक्सरादी नहीं भींआ होता हे इंजा सान्न काफी सावड़ान हो यह बात है कि जो यह बाइक होती है फ्रेंट्स यह अगर आपकी हीट होगी तो एटोमेट जो है बंद हो जाएगी बंद होने पर वो ठंडा होने पर फिर स्टार्ट हो जाएगी आप टैंक्सन ना लो और गबराओं मत कि हमारी गाड़ी एक्ष्टा जो गरम हो रही है लेकिन इतना फ्रेंट्स यह है कि गाड़ी गरम होने से आपकी गाड़ी को नुक्सान होने के चांज जड़ा होते हैं